तो हाय गाइज नमस्ते आशीष here. सो बहुत लोगों से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है, दिक्कतें आ रही है एस्पिरेंट्स को, क्योंकि अभी जो आपके पास जो टाइम पीरियड बचा है, जो हमने मैक्सिमम माना था वो माना था फोर्टी डेज। इस पे मैंने बात की कैसे क्या स्ट्रैटेजी आप बना सकते हो, जो प्रीवियस वीडियो है हमारा वो जाके जरूर चेकआउट करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। उसमें मैंने फोर्टी डेज कंसिडर किए हैं। बहुत लोगों ने ये भी मुझे पूछा कि फोर्टी डेज है सच में, तो देखिएगा वो मैंने मैक्सिमम केस लिया है, ठीक है। मैक्सिमम केस मतलब फोर्टी डेज रख के सामने आप प्रिपेयर कर सकते हो। बट अगर मिनिमम की बात करें, मतलब आपको कितने दिनों में प्रिपेयर रहना चाहिए MHT CET में, वो रहेगा पच्चीस डेज, वरना थर्टी डेज आप मान सकते हो। मतलब एक मंथ पूरा आपके पास है, ठीक है, एक मंथ आप मान सकते हो। अगर सेकंड वीक में अगर एग्जाम होगा अगस्त के, तो एक मंथ है आपके पास, ठीक है। तो एक मंथ यार अच्छा खासा टाइम है, उतना बुरा पीरियड नहीं है। लाइक आप मुझे बोलोगे कि यार बहुत ही कम टाइम बचा है, अभी हमने अपनी जो पढ़ाई है अभी स्टार्ट करी है, तो दिक्कत नहीं है, आप अच्छा खासा स्कोर अभी भी कर सकते हो, ठीक है। वो जेई नहीं है, वो MHT CET है, वो हो सकता है, ठीक है। अभी दिक्कतें क्या आ रही है, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं मुझे कि जो इलेवन का पोर्शन है, ठीक है, जो उनका इलेवन का पोर्शन है, अभी काफी सारे लोगों ने वो करा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि उसका जो वेटेज है वो ट्वेंटी परसेंट है और ट्वेल्थ का जो है वो एटी परसेंट आता है, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने ऑलरेडी पढ़ रखा है इलेवन का, ठीक है, ऑलरेडी पढ़ रखा है, बट अभी जाके ना ट्वेल्थ का इतना कर दिया ना वो लोग, मतलब ट्वेल्थ का पोर्शन स्टार्ट कर दिए, इसकी वजह से वो इलेवन का पोर्शन भूल चुके हैं पढ़ना, ठीक है। तो अभी वो ऐसा सोच रहे कि वो स्किप ही कर दिया जाए इलेवन का जो भी है, ठीक है। तो देखिएगा इलेवन के पोर्शन के बारे में क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है, उसकी इंपॉर्टेंस है, आप उसको छोड़कर चले जा सकते हो तो नहीं, ठीक है, क्योंकि कैसी बात होती है आप अच्छे से सुनिएगा। इलेवन का पोर्शन आता है ट्वेंटी परसेंट, अगर 200 मार्क्स में से 20 परसेंट अगर आप काउंट करोगे तो होता है 40 मार्क्स, ठीक है, 40 मार्क्स और 160 मार्क्स जो रहेंगे वो रहेंगे ट्वेल्थ के। तो आप ऐसा सोच रहे हो कि अगर आप ट्वेल्थ का जो पोर्शन है वो 80 परसेंट कंप्लीट करके आओगे एग्जाम से, मतलब आपको 160 से 160 मार्क्स आएंगे ट्वेल्थ के पोर्शन में, तो ये पॉसिबल नहीं होता, ठीक है, पॉसिबल ही नहीं होता यार। ऐसे कोई चैप्टर होते हैं आपके लाइफ में कि जो नहीं बनते उसके सवाल, ठीक है, मतलब और एग्जाम के प्रेशर में तो नहीं बनेंगे। तो सीधी सी बात है कि इलेवन का पोर्शन बहुत ही क्रूशियल रहेगा रैंकिंग के लिए, मार्क्स के लिए। ऐसा क्यों? अभी जिन्होंने ऑलरेडी अच्छा खासा पढ़ रखा है इलेवन को, मतलब इलेवन का उनका जो पोर्शन है स्ट्रांग है, अच्छा है, वो तो करके आएंगे यार, उनको जो फोर्टी मार्क्स का है जो एडवांटेज मिल जाएगा, ठीक है। वहां पे अगर ना आप ट्वेल्थ का पोर्शन कंप्लीट करके आते हो एग्जाम में और आपका अगर स्कोर आ रहा है कितना, हंड्रेड मार्क्स, और ऐसा सपोज करो कि उन्होंने इलेवन का पोर्शन कंप्लीट कर लिया था, उसमें से फोर्टी मार्क्स में से उनके आ गए थर्टी मार्क्स, तो कितना स्कोर आ रहा है उनका, वन थर्टी आ रहा है यार, थर्टी मार्क्स का गैप, समझ रहे हो? मतलब परसेंटाइल में कितना डिफर करेगा, रैंक में कितना आपको नीचे ढकेल देगा सीधा, समझ रहे हो? अभी आप मुझे बोलोगे कि यार सर इतना तो टाइम नहीं है कि हम इलेवन का अभी पढ़े, ठीक है? तो इलेवन का पूरा आपको पढ़ना ही नहीं है, ठीक है? अगर फोर्टी मार्क्स का आ रहा है इलेवंथ में से, फोर्टी मतलब ट्वेंटी परसेंट आ रहा है, तो यार फोर्टी मार्क्स में से आप ट्वेंटी फाइव तो स्कोर कर सकते हो, क्योंकि इलेवन के ऐसे चैप्टर्स होते हैं ना, ऐसा पोर्शन है ना इलेवन का, बहुत ही बेसिक है, इजी है। मतलब अगर एक एक भी बार कर लेते हो ना इलेवन का पोर्शन अच्छे से, मतलब जो भी मैं चैप्टर्स बताने जा रहा हूँ वो अगर एक बार भी कर लेते हो ना तो उसका सवाल बनना है। मतलब फोर्टी में से अगर ट्वेंटी फाइव ही मार्क्स आप आ, ले आते हो, अगर सपोज करो जो ट्वेल्थ का पोर्शन है वन सिक्सटी मार्क्स में से आप हंड्रेड हंड्रेड यहाँ पे स्कोर कर लिए, और जो इलेवंथ का है फोर्टी में से ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी भी कर लिया यार, तब भी वन ट्वेंटी आप पार कर रहे हो, ठीक, समझ रहे हो? मतलब ये आपको माइंड गेम खेलना पड़ेगा अगर आपने अभी प्रिपरेशन आपका स्टार्ट किया होगा तो। मेरे हिसाब से इलेवन का पोर्शन मैटर करता है। बहुत सारे मेंटर्स बोलेंगे कि इलेवंथ अभी छोड़ दो, ट्वेल्थ पे फोकस करो, एटी परसेंट आ रहा है, बट मेरे हिसाब से इट मैटर्स. ओके, सो अभी आपको करना कैसे, तो कल इसी पे वीडियो आ रहा है, ठीक है, कल इसी पे वीडियो आ रहा है कि मैं ऐसे चैप्टर्स बताऊंगा इलेवन के, सारे नहीं बताऊंगा यार, क्योंकि अभी उतना टाइम नहीं है आपके पास कि आप सारे कर लो। अभी आ, वो भी करने के लिए कहाँ से टाइम निकालना है, कब करना है, यह भी मैं बताऊंगा आपको यार, कोई चिंता करने की नीड नहीं है। मतलब आप मुझे बोलोगे कि यार मैं एक्स्ट्रा टाइम नहीं दे पाऊंगा इलेवन के चैप्टर्स के लिए, तो डोंट वरी, यहाँ पे मैं ऐसा ही बताऊंगा कि आप कर पाओ आराम से, ठीक है। इलेवन के जो भी मैं चैप्टर्स बता रहा हूँ उसमें से 25 प्लस मार्क्स को हम टारगेट करेंगे, मतलब 40 में से यार 25 तो मार्क बन ही जाए आपके, ठीक है, नहीं तो 20 से ज्यादा बन सकते हैं, वन फिफ्टी परसेंट से ज्यादा मार्क्स, ठीक है। तो कल मिलते हैं यार शाम को सात, नहीं तो मैक्सिमम आठ बजे तो वीडियो आ ही जाएगा। ये जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, जितना हो सके शेयर करिएगा और आपका जो भी प्लान है उसको अच्छे से अच्छे से एग्जीक्यूट करिएगा, ठीक है। जो बाहुबली स्ट्रैटेजी है यार वो अगर कोई फॉलो कर रहा है तो जरूर करिएगा। उसका ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई तक सिलेबस कंप्लीट हो रहा है, फिर तो यार टेस्ट सीरीज नहीं तो पी वाई क्यूज लगा सकता है, जितने हो सके पी वाई क्यूज आप लगाते चलो चैप्टर के, ठीक है। सो मिलते हैं कल। सो अगर किसी ने सब्सक्राइब करना भूल गया है तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि वो वीडियो उससे मिस हो सकता है, ठीक है। मैं ऐसे ही चैप्टर्स पॉइंट करूंगा जो करके ना आपका जो स्कोर है आराम से बढ़ जाएगा, ठीक है। तो चिंता करने की कोई नीड नहीं है यहाँ पे। सो अगर कोई भूल गया है सब्सक्राइब करना जरूर करिएगा, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक तो आप तक आपने कर दिया होगा, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो stay tuned, all the best और काम करते रहिएगा।